दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप अपने व्हाट्सएप पर कोई भी फ़ोटो लगाते हैं और उस फोटो पर आप अपना गाना ऐड करना चाहते हैं, सॉन्ग भी आप उस फोटो पर लगाना, लगाना चाहते हैं, डालना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर अपने my status पर क्लिक करेंगे तो हमने यहाँ पर एक ये फोटो लगाया हुआ है और इसमें देखेंगे कि यहाँ पर मैंने एक सॉन्ग भी यहाँ पर ऐड किया हुआ है। तो आप अपने किसी भी फ़ोटो में आप अपना song add कर पाएंगे और उसे आप व्हाट्सएप पर आसानी से शेयर कर पाएंगे, whatsapp status पर आप लगा सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको यही डिटेल्स में बताएंगे कि आखिरकार व्हाट्सएप के स्टेटस पर लगाया गया फ़ोटो और जिसमें आप music kaise add करेंगे, इसके लिए आपको क्या करना है ध्यान से देखना है। तो सबसे पहले आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होता है, हर एक फ़ोन में होता है क्योंकि हर एक कोई उसे यूज करता है, जिसका नेम है स्नैपचैट एप्लीकेशन। आप इसे ओपन करेंगे। जब आप इस एप्लीकेशन को आप ओपन करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना होता है कि आपको यहाँ पर अपने गैलरी पर क्लिक करना होगा। तो हम यहाँ पर अपने गैलरी पर क्लिक करेंगे। गैलरी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सारे फोटो आ जाते हैं। अब यहाँ पर आपको अपने कैमरा रोल पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सारे गैलरी के फोटो आ जाते हैं। अब मान लीजिए जो भी आपको फोटो लगाना है अपने whatsapp status में, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ से एक फ़ोटो ले लेते हैं, हमारे पास एक ये फ़ोटो है और इसे हमको लेना है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरीके से ये फोटो यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक पेंसिल का आइकन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जब क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाता है। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे फिल्टर भी मिल जाते हैं, तो यहाँ पर आपको फिल्टर मिल जाते हैं। अगर आप स्वाइप इस तरीके से करेंगे तो आपके यहाँ पर फिल्टर अप्लाई होते चले जाएंगे आपके फोटो पर, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे कि मान लीजिए हमें यहाँ पर ये फोटो रखना है और इसे हमको लगाना है, तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि इसमें आपको गाना डालना है। तो गाना आप यहाँ से डालेंगे, यहाँ पर एक music का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको हिप हॉप के गाना मिलेंगे, वायरल गाना मिलेंगे, न्यू रिलीज गाना मिलेंगे, देसी music मिलेगा, लव music मिलेंगे। या आप अपने हिसाब से यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर वायरल पर क्लिक करेंगे। वायरल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि आपके सामने सारे के सारे वायरल सॉन्ग देखने को मिलेंगे। अब जो भी आप ऐड करना चाहते हैं इस वाले आइकन पर क्लिक करके सबसे पहले उसे आप सुनेंगे। सुनने के बाद अगर आप उसे ऐड करना चाहते हैं तो उस पर आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे कि मान लीजिए हम इस सॉन्ग को यहाँ से प्ले करेंगे, हमारा ये सॉन्ग यहाँ से प्ले हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर ये सॉन्ग आ जाएगा। नीचे मिल जाता है आपको राइट, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये ऐड हो चुका है। हम इसका यहाँ पर वॉल्यूम कम कर देते हैं। उसके बाद इसे आप यहाँ पर भी ऐड करना चाहते हैं, इसे आप अपने हिसाब से कहीं पर भी आप रख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर रखना चाहते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है एक्सपोर्ट के नाम से, आपको इस पर क्लिक करना है। जब यहाँ पर आप एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो या तो आप डायरेक्ट अपने व्हाट्सएप पर यहाँ से शेयर कर सकते हैं, या आप यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है और आपका ये वीडियो आपका डाउनलोड हो जाएगा गैलरी में। तो हम डाउनलोड पर क्लिक करते हैं। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक सेकेंड या आपको दो सेकेंड का वेट करना है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको अपने गैलरी में जाना है। गैलरी में जाएंगे तो यहाँ से जब गैलरी में आप जाते हैं तो उसके बाद यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो वही आपका यहाँ पर गाना आ गया होगा। तो यहाँ पर देखेंगे कि ये हमारे पास स्नैपचैट की तरफ से आ चुका है। इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये हमारा दस सेकेंड का वीडियो बन चुका है। अब हम अपने क्या करेंगे, व्हाट्सएप पर जाएंगे, जहाँ पर हमें स्टेटस लगाना है, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक कैमरे का आइकन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका वो फोटो आ जाएगा वही जिसमें आपने गाना ऐड किया है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि आप इसे सुन भी सकते हैं और उसके बाद यहाँ से इसे सेंड करेंगे। सेंड करने के बाद आपका व्हाट्सएप में स्टेटस लग जाएगा, आपका वही फोटो रहेगा, बट इसमें आपका यहाँ पर सॉन्ग ऐड हो चुका है। अब अगर आप अपने इसी स्टेटस पर क्लिक करते हैं और अगर आप यहाँ से देखेंगे तो यहाँ पर आपका सॉन्ग ये ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से आप आसानी से व्हाट्सएप के स्टेटस में जो आप फोटो लगाना चाहते हैं उसमें आप गाना भी डाल सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।